N T A U G C net यानी Nimi g net.
Download it on Google Play Store.
Subscribe कीजिए हमारे यूट्यूब चैनल को और दबाइए बेल आइकन ताकि आप पास के हमारी आने वाली वीडियो बढ़े आसानी से।
हेलो नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम rohtash nimi है और आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube channel Nimi g net पर। दोस्तों सुबह हमने करवाया था कि डेसिमल से हम बाइनरी में, ऑक्टल में और हेक्साडेसिमल में किस तरह से कन्वर्ट करते हैं, लेकिन इसमें काफ़ी दोस्तों को काफ़ी प्रॉब्लम आ रही है, वो कंफ्यूज हो रहे हैं। तो आज हम दोबारा से ये वीडियो करने वाले हैं और इसमें हम दोनों तरीके बताएंगे, यानी कि डेसिमल से हम बाइनरी में कैसे कन्वर्ट करते हैं और बाइनरी से फिर दोबारा डेसिमल में कैसे कन्वर्ट करते हैं। ये वीडियो देखना दोस्तों हमारे लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है क्योंकि इसमें से आज तक बहुत से क्वेश्चन आ चुके हैं। तो ये वीडियो आप पूरा देखना और ध्यान से देखना। तो चलिए दोस्तों, हम सबसे पहले जो आज की वीडियो की है उसी को लेके चलते हैं कि जैसे डेसिमल जो नंबर होता है हमारा, डेसिमल को हम बाइनरी में किस तरह से कन्वर्ट करते हैं, तो उसका फॉर्मूला क्या है। और देखिए सबसे पहले क्या होता है कि हमारे अंदर कन्फ्यूज़न आता है कि हम दो से गुना करनी है या दो से डिवाइड करना है, ये हमारे पास कन्फ्यूज़न आता है, ठीक है। अब ये देखिए सबसे पहले हमारे पास है डेसिमल। डेसिमल का मतलब है कि जो दशमलव जो होता है उसे हम कहते हैं। और हमें क्या देखना है दोस्तों, हमें गुना करनी है या भाग करनी है। अब सबसे पहले देखिए हमें कन्वर्ट किसके अंदर करना है, कन्वर्ट हमें करना बाइनरी के अंदर करना है। और बाइनरी के अंदर मैंने आपको बताया था कि बाइनरी का मतलब होता है टू, यानी कि जिसका बेस दो हो, ठीक है। जैसे कि मैं मान के चलता हूँ, जैसे हम लिख लेते हैं एक सौ चौबीस और नीचे इस तरीके से हम लिखते हैं ना नीचे, तो उसे हम कहते हैं बेस, यानी कि टू, इसे हम कहते हैं बाइनरी। और इसे हम किस तरह से कन्वर्ट करेंगे बाइनरी के अंदर वो हम देखते हैं। देखिए तो सबसे पहले आपको पता चल गया होगा कि हमें डिवाइड करना है। तो इसके लिए सबसे पहले हम यहाँ पे इस तरीके से एल सी एम लेते हैं, उस तरह से हम यहाँ पे ये टेबल बना लेंगे और थर्टीन लिखेंगे और थर्टीन को फिर टू से डिवाइड करेंगे। अब डिवाइड करने का जो तरीका है वो थोड़ा सा डिफरेंस है।
दोस्तों अगर आपको नेट और जे आर एफ चाहिए तो हमारा पेड कोर्स जरूर ज्वाइन कीजिए। इसमें हम आपको क्या देने वाले हैं, नंबर एक दो हज़ार बाईस के न्यू अपडेटेड नोट्स देंगे। नंबर दो दो हज़ार बारह से लेकर दो हज़ार बीस तक सभी शिफ्ट के क्वेश्चन पेपर हिंदी इंग्लिश में देंगे। नंबर तीन पे दोस्तों हम आपको दो हज़ार बारह से लेकर दो हज़ार बीस तक सभी शिफ्ट के यूनिट वाइज क्वेश्चन आपको देखने को मिलेंगे। नंबर चार पे दोस्तों आपको यूनिट वाइज के अलावा आपको सब टॉपिक वाइज क्वेश्चन भी देंगे। आज तक जैसे जो भी टाइप ऑफ रिसर्च से क्वेश्चन आ चुके हैं वो अलग है, हाइपोथेसिस के अलग है, टाइप ऑफ कम्युनिकेशन से जो भी क्वेश्चन आ चुके हैं वो अलग है, यानी कि सब टॉपिक वाइज क्वेश्चन भी आपको मिलने वाले हैं। नंबर पांच पे दोस्तों हम आपको ऑल टेन यूनिट की एड फ्री वीडियोस देने वाले हैं। इसके अलावा भी आपको पेड कोर्स में बहुत कुछ मिलने वाला है। हम आपको मैथ और डी आई के सभी क्वेश्चन का सॉल्यूशन प्रोवाइड करवाएंगे और इसके साथ साथ दोस्तों हम आपको ये बताएंगे कि ऐसे कौन से क्वेश्चन है जो बार बार एग्जाम के अंदर रिपीट होते हैं। तो दोस्तों देर किस बात की, अभी ज्वाइन कीजिए हमारा पेड कोर्स, क्योंकि Nimi g net है तो जे आर एफ है।
अंदर दोस्तों इसके अंदर हम देखते हैं कि सबसे पहले जो तेरह है वो दो के किस टेबल तक जाता है, तो ये हमें पता है कि दो छिके बारह, ठीक है। अब यहाँ पे देखिए हम जब हमने छः पे ये टेबल लेके गए तो कितना शेष हमारे पास बचा, तो ये ऐसे रखेंगे और जो शेष हमारे पास बचा है, कैरी जो बचा है वो हम यहाँ पे लिखेंगे, एक हमने यहाँ पे लिख दिया। और उसके बाद में दोबारा फिर दो से हम इसे डिवाइड करेंगे तो फिर जाएगा दो तिया छः, ठीक है। और अब हमारे पास कितना शेष बचा है, वो बचा है हमारे पास जीरो बचा है। उसके बाद में हम दोबारा से फिर दो से डिवाइड करेंगे, हम तब तक इसे डिवाइड करते रहेंगे जब तक अपने पास एक या जीरो ना आ जाए। अब दोबारा इसको करेंगे तो ये जाएगा दो एकम दो, और यहाँ पे क्या बच गया दोस्तों, हमारे पास एक बच गया। और यहाँ तक हमने कर लिया। अब देखिए अब इसे और आगे करने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि अब जो एक है ये ये दोबारा से अपना इससे डिवाइड नहीं हो रहा दो से। तो अब हम क्या करेंगे, मैंने आपको बताया था कि नीचे से लेके नीचे से लेके और ऊपर तक हम लिखते हैं। तो इसका जो क्या होगा वन, एक मिनट यहाँ पे यहाँ पे लिख लेते हैं वन वन जीरो और वन, ये इसका आंसर हो जाएगा दोस्तों। यानी कि बाइन डेसिमल को डेसिमल तेरह को जब हम बाइनरी में कन्वर्ट करेंगे तो क्या आएगा, वन वन जीरो वन इसका आंसर आ जाएगा दोस्तों, ठीक है। तो इस तरीके से हम बिल्कुल आसानी से डेसिमल को बाइनरी में कन्वर्ट कर सकते हैं डिवाइड करके। और अब हम दोस्तों इसका उल्टा करने की कोशिश करते हैं। देखिए मैं आपको अगला क्वेश्चन दिखाता हूँ, उससे आपको बिल्कुल आसानी से समझ में आ जाएगा। अब देखिए अब यही सवाल है, यानी कि one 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 sorry one one zero one को हमें डेसिमल में कन्वर्ट करना है। यह है कि बाइनरी को जब हम डेसिमल में कन्वर्ट करते हैं तो किस तरीके से किया जाएगा ये हम देखना चाहते हैं। तो यहाँ पे हमें दो से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, ठीक है। ये जहाँ पे डेसिमल आ जाए ना दोस्तों, डेसिमल के अंदर कन्वर्ट करना हो तो वहाँ पे हमें मल्टीप्लाई करना होगा, और वो हमें देखना है कि पहले हमारे पास बाइनरी है तो दो से मल्टीप्लाई करना है, ऑक्टल है तो आठ से, हेक्साडेसिमल है तो सोलह से उसको मल्टीप्लाई करना है। तो यहाँ पे हमें पता चल रहा है कि बाइनरी या बाइनरी के अंदर टू बेस होता है, तो अब दो से इसको मल्टीप्लाई करेंगे। अब देखते हैं ये क्वेश्चन किस तरह से होगा। तो इसमें हम सबसे पहले ये ये दोस्तों ये नंबर लिख लेते हैं वन वन जीरो वन, इसमें लिख लिया। और उसके बाद मैंने आपको बताया था कि इसके अंदर टू की पावर लिखते जाएंगे। अब देखिए टू की पावर सबसे पहले हम जीरो लिख लेते हैं, फिर टू की पावर वन लिख लेते हैं, फिर टू की पावर टू लिख लेते हैं, और फिर टू की पावर हम लिख लेते हैं थ्री लिख लेते हैं। अब देखते हैं कि सबसे पहले अब हम देखते हैं कि टू की पावर जीरो क्या होती है। हमेशा आप याद रखना किसी भी नंबर की पावर जब जीरो होती है तो उसका आंसर होता है वन। अब देखिए टू की पावर वन क्या होती है, वो दो होता है, और दो को जब हम जीरो से गुना करेंगे तो वो जीरो ही आएगा। चलिए मैं यहाँ पे लिख लेते हैं टू की पावर वन यानी कि टू आ गया, दो की पावर दो होती है तो दो दूनी चार हो गया, और यहाँ पे दो की पावर थ्री है तो ये हो गया आठ हो गया, ठीक है। अब देखिए अब हमें क्या करना है, ये जो है और ये जो है इन दोनों को हमें मल्टीप्लाई करना है। अब देखिए मल्टीप्लाई करते हैं, अब एक को एक से मल्टीप्लाई करेंगे तो एक आ गया, अब जीरो को दो से मल्टीप्लाई करेंगे तो जीरो आ गया, अब इस एक को इस चार से मल्टीप्लाई करेंगे तो चार आ गया, और अब इस एक को आठ से मल्टीप्लाई करेंगे तो आठ आ गया, ठीक है। अब हमें क्या करना है, अब जो ये आया है हमारे पास आठ चार जीरो एक, इन सभी को हमें प्लस करना है। अब देखिए आठ जमा में चार जमा में जीरो जमा में एक, ये कितना होता है, आठ और चार बारह और एक तेरह। ये क्या आ गया दोस्तों अपना आंसर, ये आ गया तेरह, इसका आंसर आ गया। अब देखिए बाइनरी को जब हम डेसिमल में कन्वर्ट करते तो तेरह आ गया। और हमने जो ऊपर जो क्वेश्चन किया था उसके अंदर क्या था कि जो डेसिमल नंबर तेरह था उसको जब हम कन्वर्ट करते तो वो आ रहा था वन वन जीरो वन, इसका आंसर आ रहा था। तो हमने देखिए दोस्तों यहाँ पे दोनों ही करके देख लिए हैं, एक मिनट, यहाँ पे हमने दोनों ही करके देख लिए। तेरह को हमने बाइनरी में कन्वर्ट करके देख लिया है, डेसिमल को बाइनरी में, और फिर बाइनरी को हमने दोबारा से फिर डेसिमल में कन्वर्ट करके देख लिया है। दोस्तों अब हम बात करते हैं कि decimal number two seven six one को हम हेक्साडेसिमल नंबर में किस तरह से कन्वर्ट करेंगे। अब देखिए जहाँ पे हमारे पास हेक्साडेसिमल नंबर की बात आती है तो वहाँ पे हम किससे डिवाइड करते हैं, सोलह से डिवाइड करते हैं। अब देखिए सोलह से डिवाइड करने का तरीका भी हम इसे देख लेते हैं। ये भी दोस्तों बिल्कुल आसान है, हमें बस थोड़ा सा ध्यान देने की आवश्यकता है। अब देखिए सबसे पहले हम इसको उसी फॉर्मेट में लिखेंगे, इस तरीके से हम इसको लिख लेते हैं टू सेवन सिक्स वन यहाँ पे हमने लिख लिया, और इसे डिवाइड करना है हमें सिक्सटीन यानी कि सोलह से हमें डिवाइड करना है। अब हमें देखना पड़ेगा दोस्तों ये जो टू सेवन सिक्स वन यानी कि सत्ताईस सौ इकसठ सोलह को हम किससे मल्टीप्लाई करें कि वो इसके पास में चला जाए। तो हमने पहले से ही ऑलरेडी काउंटिंग कर रखी है, तो हम बता देते हैं वन सेवन टू को जब हम सोलह से मल्टीप्लाई करते हैं तो हमारे पास सत्ताईस सौ बावन आता है दोस्तों, ठीक है। सत्ताईस सौ बावन यहाँ पे मैं लिख लेता हूँ, सत्ताईस सौ बावन हमारे पास आता है। और अब देखिए सत्ताईस सौ बावन इसमें से जब हम माइनस करते हैं, सत्ताईस सौ इकसठ में से माइनस करते हैं तो नौ हमारे पास शेष रह जाता है, ठीक है। और आगे हम देखते हैं आगे किस तरीके से होगा। एक मिनट में इरेज कर लेता हूँ ये ताकि हमें दिक्कत ना आए। दोस्तों अब यहाँ पे हमारे पास नौ कैरी रह जाएगा, ठीक है। और अब हम देखते हैं कि सोलह को हम किससे मल्टीप्लाई करें कि ये एक सौ बहत्तर के करीब आ जाए। तो सोलह को जब हम दस से मल्टीप्लाई करते हैं तो एक सौ साठ आ जाता है, और यहाँ पे हमारे पास जो कैरी है दोस्तों वो बारह रह जाता है, बारह जो कैरी है हमारे पास रह जाता है। अब देखिए ये जो दस है ये सोलह से और ज़्यादा डिवाइड नहीं हो रहा, तो यहीं से हमारा जो आंसर है वो बनना स्टार्ट हो जाता है। अब देखिए हम दोबारा इसको नीचे से लेके ऊपर लिखेंगे, यही हमारा पैटर्न रहता है हमेशा। और अब देखिए हम किस तरीके से लिखेंगे, सिंपल तरीके से लिखते हैं। सबसे पहले हम यहाँ पे हमने दस लिख लिया, बारह लिख लिया और नौ लिख लिया, ठीक है।
अब देखिए हम इसे नीचे से लेके ऊपर तक लिखते हैं, यहाँ से हम ऐसे लिखेंगे। अब देखिए यहाँ ये आ गया, सबसे पहले हमारे पास दस आ गया, फिर बारह आ गया और फिर नौ आ गया, ठीक है। और अब आप मेरे को ये बताइए कि जो नौ होता है हेक्साडेसिमल नंबर में वो किसके इक्वल होता है, दस किसके इक्वल होता है और बारह किसके इक्वल होता है। तो इसके अंदर क्या होता है कि जो नौ नंबर होता है वो नौ तो नौ के इक्वल ही होता है, लेकिन जो दस होता है उसे हम ए के इक्वल मानते हैं, और जो बारह जो होता है दोस्तों वो होता है हमारा सी के इक्वल होता है। तो हमारा जो फाइनल आंसर आएगा वो आएगा हमारे पास ए सी नाइन, हमारा ये आंसर आ जाएगा दोस्तों। तो इस तरीके से हम बिल्कुल आसानी से इसमें कर सकते हैं। और अब हम देखते हैं दोस्तों कि ये जो हमारा hexadecimal number A C nine आया है, इसको दोबारा से डेसिमल में हमें कन्वर्ट करना हो तो हमें क्या करना होगा। दोस्तों अब हम बात करते हैं कि hexadecimal number A C nine को हम डेसिमल नंबर में किस तरह से कन्वर्ट करते हैं। तो इसका थोड़ा सा ध्यान से देखना दोस्तों, थोड़ा सा ये टिपिकल हो सकता है। सबसे पहले हम ए सी नाइन यहाँ पे लिखते हैं और हमें ये पता होना चाहिए कि हमें किससे मल्टीप्लाई करना है। हेक्साडेसिमल नंबर है मतलब सोलह से हमें इसे मल्टीप्लाई करना है। तो ए सी नाइन लिख लिया, तो ए सी नाइन को सबसे पहले रियल जो वैल्यू है उसके अंदर कन्वर्ट करना पड़ेगा। ए का मतलब होता है दोस्तों हमारे पास टेन होता है, वो मैंने अभी आपको बताया था। सी का मतलब होता है बारह और नौ का मतलब नौ हो गया, ठीक है। यानी कि दस बारह नौ हमारे पास डिजिट आ गई ए सी नाइन की। तो इसे हम अच्छे से लिख लेते हैं, दस बारह और नाइन। अब हमें हेक्साडेसिमल नंबर है और डेसिमल में कन्वर्ट करना है तो सोलह सोलह से हमें मल्टीप्लाई करना है। तो सोलह सोलह हम यहाँ पे लिख लेते हैं और उसके पार बाद इनकी पावर लगाते हैं दोस्तों, zero power, one power, two power, ठीक है। अब देखिए सोलह की पावर जीरो होती है वन के इक्वल, और सोलह की पावर वन होती है सोलह, और सोलह की पावर टू होती है दो सौ छप्पन होती है हमारे पास, ठीक है। और अब हम बात करते हैं कि अब इनको और इनको हमें मल्टीप्लाई करना है, ये मैंने आपको बताया था। नौ को जब हम एक से मल्टीप्लाई करेंगे तो नौ हो गया, और जब हम सोलह को दोस्तों बारह से मल्टीप्लाई करेंगे तो ये आ जाएगा हमारे पास, अभी एक मिनट देख लेते हैं, ये आता है हमारे पास वन नाइन्टी टू आ गया हमारे पास। और फिर देखिए दो दस को जब हम दो सौ छप्पन से मल्टीप्लाई करते हैं तो टू फाइव सिक्स जीरो ये हमारे पास आ गया। अब देखिए इन तीनों को जब हम मल्टीप्लाई करते तो देखते, सॉरी अब तीनों को हम प्लस करते तो हमारे पास क्या आता है ये हमें देखना है। अब देखिए तीनों को आप प्लस करके देख सकते हैं अपनी कॉपी के अंदर, मैं कैलकुलेटर है मेरे पास उसके अंदर मैं प्लस करके देखता हूँ। ये कर लिया मैंने प्लस और प्लस में नाइन और कर लेते हैं तो ये वही आया दोस्तों हमारे पास टू सेवन सिक्स वन, यानी कि इन तीनों को जब हम प्लस करेंगे तो टू सेवन सिक्स वन हमारे पास आंसर आ गया। तो दोस्तों यहाँ पे आप बिल्कुल आसानी से देख सकते हैं कि हेक्साडेसिमल से डेसिमल में किस तरह से कन्वर्ट करेंगे और डेसिमल में हो तो हेक्साडेसिमल से किस तरह से कन्वर्ट में करेंगे। तो ये पूरा का पूरा मैंने दोनों तरीके से आपको करवा के दिखा दिया है।
अब आप सभी दोस्तों के लिए मैं एक काम दे के जा रहा हूँ, ये आप सभी दोस्तों को करना है, करके देखना। अगर किसी को कोई प्रॉब्लम आए तो हमें बताइए। हमारा सबसे पहला क्वेश्चन है कि डेसिमल नंबर पाँच सौ तिरानवे को हमें ऑक्टल के अंदर कन्वर्ट करना है, ठीक है। और फिर हमें जो ऑक्टल नंबर आए वन वन टू वन, इसको दोबारा से डेसिमल में कन्वर्ट किस तरह से करेंगे ये हमें बताने। ये दोनों क्वेश्चन आपको करने हैं। और अगर किसी को कोई दिक्कत आई तो वो हमें ज़रूर बताना, आप हमें कमेंट बॉक्स के ज़रिए बता सकते हैं या फिर हमें व्हाट्सअप के ज़रिए भी बता सकते हैं। तो आज के लिए बस इतना ही दोस्तों। अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी तो इस वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए। और दोस्तों अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और घंटी का बटन ज़रूर दबाइए ताकि आप हमारी आने वाली वीडियोज़ को आसानी से देख सकें। Thank you दोस्तों।
दोस्तों अगर आपको नेट और जे आर एफ चाहिए तो हमारा पेड कोर्स जरूर ज्वाइन कीजिए। इसमें हम आपको क्या देने वाले हैं, नंबर एक दो हज़ार बाईस के न्यू अपडेटेड नोट्स देंगे। नंबर दो दो हज़ार बारह से लेकर दो हज़ार बीस तक सभी शिफ्ट के क्वेश्चन पेपर हिंदी इंग्लिश में देंगे। नंबर तीन पे दोस्तों हम आपको दो हज़ार बारह से लेकर दो हज़ार बीस तक सभी शिफ्ट के यूनिट वाइज क्वेश्चन आपको देखने को मिलेंगे। नंबर चार पे दोस्तों आपको यूनिट वाइज के अलावा आपको सब टॉपिक वाइज क्वेश्चन भी देंगे। आज तक जैसे जो भी टाइप ऑफ रिसर्च से क्वेश्चन आ चुके हैं वो अलग है, हाइपोथेसिस के अलग है, टाइप ऑफ कम्युनिकेशन से जो भी क्वेश्चन आ चुके हैं वो अलग है, यानी कि सब टॉपिक वाइज क्वेश्चन भी आपको मिलने वाले हैं। नंबर पांच पे दोस्तों हम आपको ऑल टेन यूनिट की एड फ्री वीडियोस देने वाले हैं। इसके अलावा भी आपको पेड कोर्स में बहुत कुछ मिलने वाला है। हम आपको मैथ और डी आई के सभी क्वेश्चन का सॉल्यूशन प्रोवाइड करवाएंगे और इसके साथ साथ दोस्तों हम आपको ये बताएंगे कि ऐसे कौन से क्वेश्चन है जो बार बार एग्जाम के अंदर रिपीट होते हैं। तो दोस्तों देर किस बात की, अभी ज्वाइन कीजिए हमारा पेड कोर्स, क्योंकि Nimi g net है तो जे आर एफ है।